तो आज हमारा जो चैप्टर कुमारी द्वारा राइट किया हुआ है उन्होंने ये निबंद एक तरीके से जो उन्होंने लिखा है इसमें उन्होंने अपनी नानी अपनी मा अपनी दादी सबी के बारे में कुछ कुछ दिया हुआ है तो जो पहला यह आप आज़ाίνां वहाँ है आप आप इस भिता तो यह जो चैपटर रही है ड्म लेकी का है मृद्डिल ह कुमारी गर गिनोयों ने इसमें अपनी दादी ओर अपनी मा के बारे में बता है तो यह एक आत्मकता पर लिखा हुआ एक निबंद है आत्मकता जिसमें यानि व्यक्ति अपने बारे में बताता है अपने जीवन में गटे तो जो गटनाए होती है वो सब के बारे में बताया हुआ है तो इसमें यह कुछ पॉइंट्स हैं यह है नानी इस बोँज वाले में इसे रहे कि आपकते लाम पूरे कि वाने में चलेंग है लूट कि से अइसे मीट में अपनी आपके वालिक श हुँ आपनी आज कि तो सब वयुसमतों कि कि तो सिया. यहां पर आदी तोगावनी को पर आदी ने पूरवजों का प्रभाम यांनि जो लेकिका के पूरवज पूरवज ते दादी बाबा जो भी होते हैं पर दादी प्रभाब उनके अपने किसमे की रेड़ो दबंग इस तरीके समने करके हम 12 पॉइंट यह राइट किये तो एक एक करके पॉइंट से चैप्टर थोड़ा लेंटी हैं अब जितने भी जो चैप्टर आएंगे क्या है वो लेंटी ही आएंगी इस मरकतिका में चैप्टर सारे लेंटी तो हम फाले ना जी थे आपना मतलई अंग्रेजेलों फिर उन में काम करते थी थे सिंपल सा था जीवन जीवान भी करती थी पर उनके विचारति उसके बारे में उनके नाना जी तक को पता नहीं था कि पास्ट मैंध तो यह ही अम इस आइटी उनसे कोई कहानी नहीं सुनी इसलिए शायद लेखी का कहानी लिखने का कारे करती है ताकि वो और उनको कहानी सुना सके पर उनकी उसकी कहान, नानी की कहानी भी रहसे में ही है तो यहां पर वो अपनी नानी की कहानी के बारें बता रही है वे जीवन वर अनपर पर्दा नशी मतलब पर्दे में रहने वाली उनकी शादी विलाहिती रंग में रंगे एक ब्यक्ती से होई थी विलाहिती रंग में रंगे हुए थी जब उसके पति वीश्वविद्याल में ऐर विलाहिती रहने लगी यह किसकी बात हो रही है कि नाना के एक दुदि TRAFF 2 तब भी नानी अपने अनुसारी जीवन जीए ती ज़िजोओ कि बिलाईती रंग में रंग चुके थे बैरिस्ट्री यानी की वकालत करके आए जो नानी थी वह अपना सिंपल साधा जीवन ही जी रही थी मतलब पर्दे में रहना गूंगट वगएरा करके सिंपल साधा जीवन था उनका उन्होंने पती की जीवन शहली का कभी भी ब्रोद न पर अंतु जब उन्हें अपनी मत्यों नजदीक लगने लगी तो उन्होंने पती से कहकर प्रसिद्ध क्रांतिकारी प्यारे लाल शर्मा को अपने घर बुलवाया अब सोची जब इनसान की मत्योंने कट आती है तो वह सबसे पहलो उस इंसान को बलाता है जो अपने मतलब जो भी उसके अंदर कोई राज है या दूख हो या जिम्मेदारी देना चाहता है अंतर समय में कोई खास व्यक्ति कोई बुलाता है तो आप सोची उनकी नानी अपने पती से कोई चीज ना कहकर पती के दौारे किसी एक दूसरे आदमी को क्रांतिकारी आदमी को बुला रह जाता है और कहते है कि उसकी लरुपू कोई करांतिकारी ही के लिए उनरे वाला बरक ही होथा त यो कि un likes वो ते फिरंगई रंग वह और उंग्रेजों के अच अधिकलगा क्यों कि क्रांतिकारी होते हैं अंग्रेजों के विरोधी तो जायसी बात है तो उन्होंने अपने पती से ना कहकर एक क्रांतिकारी से कहा कि उन्हें अपनी बेटी के लिए जो बड़ चाहिए वो कैसा होना चाहिए क्रांतिकारी होना चाहिए जो अंग्रेज सहाबों का फर्मा फर्मा जूप से लगाएगा था मतलब उनके जो खयालात है इस बात से पता चले कि मतलब वो घुंगड में रहती थी घरेलू बिल्कुल जैसे आम तोर पर जैसी हाउसवाइब होती वैसी घरेलू साधान जीवन जीती थी और उनका ये विचार सुनकर देश के प्रति मतलब वो चाह थी इनके लिए करांटिकादी की तरह अकिंचन होकर जीना किसी दूसरे की तरह जीने से कहीं बैतर है उन्होंने कहा कि ऐसे किसी गुलाम मनने से इस इस था बयूडा है जी बैतर है तो यहां पर लेकीका ने अपनी नानी के बारे मेंते हुए बच्चों से मदला वहार किसकी सड़काई चल रहा है कौन क्या कर रहा है पर नहीं उन्हें रहती जरू जीवन साधारन बिता रही थी पर इतना उनको भी मालम था कि क्या चीज़ हमारे देश के लिए अच्छी है अब यहां पर हम करते हैं लेकिका के मा का बेवाई जीमा तो यहां पर जो उनकी मा थी जब मरने के पास निकट आ रही थी तो वह अपनी बेटी की बेवाई के लिए बात करती है तो अगला पाइंट अब उसी के आंगे का यानि की लेकिका की मा के बारे में लेकिका की माता की शादी एक पड़े लिखे होनार यूबक से हुई उसे आजादी के अंदोलन में भाग लेने के कारण इनकी शादी जिस व्यक्ति से वह एक पड़ा लिखा तो था और आईसी एसी की तैयारी कर रहे थे पर क्रांतिकारी अंदोलन होने के कारण उन्हें इस परिक्षा में बैठने समना कर दिया गया क्यों कर दिया गया क्योंकि उस समय चल रहा था अंग्रेजों का शाषन और अं मुख्री मिले उन्हें के पास पुष्टैने दन नहीं था मतलों जो यह सादान व्यक्ति उनके पास कोई फोई पुष्टैने घर मकान नहीं था दन भी नहीं था इस का लेकिका की माता को मजबूर होकर अपनी माँ और गांदी जी के खयालों को अपनाना पड़ा जो लेकिका की माँ ती यानि उन्हें फिर अब मजबूरी होके पत्ती करांतिकारी थे, माँ पहले से करांतिकारी सोबाब वाली थी उन्हें गांदी जी के आधाश पसंद है तो फिर लेखी का कि मां के पास कोई और रास्ता नहीं रहा तो वो भी इसी रास्ते पे चल दी तो जो कि सारी का कि अतनी पतली दुग्ली थी कि खादी की सारी उस नायम में खादी के बास देते तो तो जू कि सारी की समालना उनके लिए बड़ा मुश्किल काम था और जो लेकिका की दादी थी यानि की मा की सास होई, उनको इस की मतलब जो शारीरिक धारना बोली जब अत Kyंड जो छंता थी वी बटी कंजेशी से दूर बलती है तो उसके लेकर उनकी दादी जो मज़ाग उड़ाय करती थी लेकिका की दादी लेकिका की मा का अपनी सस्वाल में पूरा रोब दाप था उनके दो प्रमुक कान थे लेकिका का मा का अपनी सस्वाल में पूरा रोब था दो कान थे पहला सस्वाल वाले भी अन्ने भारतियों की तरह अंग्रेजों से प्रवावित थे बहले उनका लड़का खाली जेब करांधी करता हो मतलब जो ससुराल थी लड़का तो करांधी काली मिला जैसे कि इनकी नानी चाहती थी पर जो ससुराल मिली वो थी अंग्रेजों की भक्त तो ससुराल भी अंग्रेजों की भक्त और जो बहु आई यह वो भी अंग्रेजों के विरुद्ध था तो यहां पर उनका रोप चलता था क्योंकि जैसे में तैसे आकर मिल गया पर जो लड़का था यानि की लेकी का के पिता वो क्या थे एक क्रांतिकारी रहे किन्तु गर में दबदवा अंग्रेजी भक्त ससुर का चलता था ऐसी सिटी में गर में एक सिर्फ इने लड़के की क्रांतिकारी पत्नी का होना परिकता या रोमांचा पैदा करता है अब सोचो जड़ा ऐसा एक क्रांतिकारी की पत्नी आ गई मतलब लड़का क्रांतिकारी और पत्नी आई यह वो कैसे आई अंग्रेजों को मतलब अंग्रेजों की भागता ही है तो यह सब चीज़े महां पर कैसलती थे आई दिन गर में थोड़े बहुत ड्रामे होते रहते थे दूसरा पॉइंटर लेखी का कि मां की सक्षियत बहुत परवावी थी में सुन्दर नाजों की इमाना निस्पक्ष्ट तक गैर दुनियादार थी इसलिए कोई उन्हें गर के सामाने काम काजबी करने को नहीं कहता था उनकी तो सला भर्वी ली जाती थी जिसे पत्तर की लखीर की तरह निमाय जाता था उनकी सास ही नहीं जेठानिया सुयपती भी उनकी गर गरस्ति का काम खुद समाल लेते थे को डाओं परक वबार that सब्सक्राइं हुआ擊 बता बता की कि माका गर में कितना दबदबा अब मा विशेस्ट वरौर क्या हैं, पर मा का विश्रस्ट विवार लेखी का कि मा में आजादी का जुनूर बहुत था किन्तु वे उसे अपने ही आजाद खयालों से निवाती थी मतलब देश में आजाद होना तो सभी चाहते थे पर वो इस तरीके से नहीं जैसे और लोग क्रांतिकारी बन करते वो चाहती थी पर उस खयाल को अपने तरीके से निवा रही थी कि देश आजाद तो हो आजादी उन्हें भी पसंती पर हर व्यक्तिकार कारे को करने का अलग-अलग दंग होता है नहीं कि सब्हें एक काम को लोग लग तरीके से करता, तो मा भी चाथी तो इत्त Stick देश को अजाद करता ना पर जो उनका तरीका था क्रांथी पूस्य कारियों के तरीक students नहों कर, उनका तरीका जो था भो थूगा लग था वे आम भारतियों मा की तरह बिल्कुल नहीं थी उन्होंने ना तो कभी बच्चों की को लार प्यार किया और ना ही खाना पकाया ना घर बार समाला उनका प्रमुक कारण था कि उनकी इन कामों में क्याती रुची बिल्कुल नहीं थी दूसरा कारण था बीमारी उनका अधिकान समय किताब पढ़ने, संगीत सुनने और साइटे चायचा में बीच जाता था गर में हिसाब से कुछ भी काम ना करने पर भी कोई उनका नाम नहीं रखता था सब उनके प्रतिशिद्धा रखते थे उसके तीन काम थे यह सोची आज के टाइम में अगर कोई घर की बहुत काम ना करें तो घर में बवाल आ जाते बहुत बड़े बड़े तूपान आने लगते हैं तो यह उस समय की बहुत देशाजाद भी नहीं हुआ था तो अब घर की बहुत काम नहीं करती थी ना उन्होंने कभी खाना बनाया ना अपने बच्चों का कोई कारे किया उनका कारे सिर्फ होता था किताबों को पढ़ना संगी सुनना बाचीत करना साहिते पर चर्चादी करना इतना सब होने के बावजूद भी कभी कोई उनके किसी भी काम पर उंगली नहीं उटाना था तीन दीजन थे हैं एक तो सहाबी खांदान से होना मतलब वो जिस परिवार की थी वो सहाबी खांदान था क्योंकि उनके पिता तो अंग्रेजों के उसमें थे ही मतलब बहुत सी चीज़ें कि आउती लोग चुगली करते एदा की सुन ली उदा कर ली कि वो आपके वारे में ऐसा कर रहा तो वह वैसा है तो यह चीज़ उनकी नहीं थी एक की बात सुनकर दूसरे के सामने प्रकट करने तो इस कारण उनका मतलब उनके प्रती घर में सभी को शुद्धा का बाब था अब हमारा यहां पर जाता है चौता पॉइंट आता है निजिता को प्रोथ साहन लेकिका के गर में सभी को निजिता की पूरी छूट थी किसी एक की चिट्टी आती थी तो दूसरा उसमें यह नहीं पूचता था कि उसमें क्या लिखा है इसी छूट के कायन लेकिका और उसके तीन भाई बहन लेकन के छेतर में आ गए लेकिका की परदादी भी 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 लेकिका की प लीक से परेचलने वाली औरत थी। लीक से मतला कभी पॉइंट पे ना चलके। उनसे मंदिर में जाकर मन्नत मानी कि उनकी पोतहू को पहला बच्चा लड़का हो। लड़का ना हो का सवरी लड़की हो। उन्होंने अपनी इस मन्नत की बड़े समाज में गोशना भी कर दी। और हर रोज मन्निर में जाकर मन्नत दौराया करती। इसका कोई कारण किसी को समझ नहीं आया। और उन्होंने भी अपने मूँ में कभी कुछ नहीं कहा। इसलिए आज तक उनकी यह मन्नत रहस से बनी होई है। पर दादी के बारे में प्रसिद था कि भवान उनकी जरूर स तुनते हैं जो यही हुआ। गर में पहला शिशू लड़की होई भगवान इस अद्बुत इच्चा से है। शायद इतने गवरागई की गवरागई की एक नहीं है। एक के बाद पांच-पांच कन्याएं जन्मी है। मतलब जो इनकी दादी थी, दादी का बोलते हैं कि मन लड़काओ पर वो लड़की मांगती है। तो लोग यह कहते हैं कि बगवान उनसे इतने प्रसंद हो गए कि एक नहीं पांच-पांच लड़कियों है। पर उन लड़की को मांगने का रीजन क्या था यह उन्होंने कभी नहीं बताए उनकी दादी ने। अब लेखिका पर अपने पूरवजों का प्रवाब उनकी दादी हो गई थोड़ा पापा का सब का थोड़ा थोड़ा असर तो आता ही तो देखिये। लेखिए। लेखिगा कि मांका प्रवाब इतना था कि एक चौर भी उनके सामने पकर कर बहला इनसान बंगया हुआ कि यह एक रात घर। क सारे मर्द बरात में चले गए, सारी औरतें सर दजकर रत जगा मनाने आकर इखटी हो गए, नाच गाने और डोलक के शोर में एक चोर घर्ज में गुस गया, सायोग से वै उस कमरे में आप गुसा, जहां शोर से बचने के लिए लेकी का की मा सोही होई थी, चोर के पावों की आहट से मा की नीन खुल गई, मा ने पूछा कौन, चोर बोला जी मैं, मा ने कहा पानी पिला, यह कहकर उसने अपना खाली लोटा, उसे पकड़ा दिया, और कुए से पानी बहने को कहा, बोली, पर देख, कपड़ा कसका बांध रखी हो, और तरीके से छानी हो, यह सुनकर चोर गबरा गया, उसना सोचा कि मा ने उसके मुँपर कपड़ा, मुँपर बंदा कपड़ा, और कमर में बंदी भाग देख लिया है, मा ने फिरका जल्दी पानी ला, चोर बोला पर मैं तो चोर हूँ, क्या आप चोर के हाथ का पानी पी लेंगी, मा ने का तेरे और पान के सिवा कौन धरा है, जो पिलाएगा, ऐसा चोर अकबकाया कि नानी की पानी बरने चल दिया, वे पकड़ा गया, तब से उसने चोरी छोड़ का खेती का दंदा अपना लिया, तो यह उस रात का किस्सा है, एक बार का किस्सा है, जब लेखी का कि गर के सभी लोग कहीं बाराँ में शाधी में घये, गर की जो महिलाएई थी, जब बाराँ में सब घर के जैन जातें तो महिलाएएक कुछ, यह संगीत करती है, कुछ, नौट AN sites होती है, तो वही कहने की तयारी हो रही थी, तो जो महा थी, ज़् seam is not, जाद़ ज़्ऑन की चीजहों थी। थी, नह अब चोर जाहिल सी बात हो तो चोर के मुझपर भी कपड़ा बंदा होगा और कमर में रस्ती बंदी होगी ठीका ना तो मा आहट मतलब सुनका कहती है कि मुझे पानी दे पानी देने के लिए पासमा जो खाली लोटा तो उसे पक्रादे तो पर वो कहती है नहीं कुए से जाके बर केला मतलब जो रसी बंदी है रसी से बहना और मुपे जो कपड़ा बना है उससे चानना मतलब पानी बर कर लाना नहीं था यह उसको एक सबक सिखाना था अब वो छोड रगया कि मतलब इनको कैसे पता कि मेरी कमर में रसी और मुपे कपड़ा है तो जाएसी बाए तो चोर खुले हम तो ऐसे आएंगे नहीं तो रसी भी बंदी होगे मुपे कपड़ा तो बंदी बंदा होना है तो चोर क्या होता है तर डर जाता वो पकड़ लिया जाता है वह अगला पॉइंट है लेकिका के बाई बहन लेकीका के बाई वेन शायर परदादी की मननत के कारण लेकीका और उनकी चारों बेने लड़की होने के नाते किसी हीन बावना की शिकार नहीं होई बलकि उन सब ने किसी लीग पर चलने से इंकार कर दिया उनकी सबसे बड़ी बेन थी मनजुल भगत इनहीं के लिए परदादी ने मननत मांगी थी इन्होंने शादी के बाद जैन नाम छोड़कर पती का नाम गिरान कर लिया और प्रसद्द लेकी का बनी दूसरी कन्या थी मरदुला गर्ग अचारत लेकी का स्वें इन्होंने भी शादी के बाद पती का नाम गर्ग अपने नाम में जोड़ लिया लोग हैरानी से पूछते हैं कि इन्होंने शादी के बाद अपना नाम क्यों ही बदल लिया लेकी का कहती है कि नाम नाम बदलने से व्यक्तित में कोई अंतर नहीं आता है इसलिए नहीं बदला लेकिका की तीसरी बहन गौरी उस चित्रा लेकन नहीं करती थी चौती बहन रेडू भी नहीं लिखती थी पाची बहन अचला अंग्रेजी में लिखती थी तता छोटा भाई राजी भिंदी का लेकक है इन चारों को उसका सा पढ़ाता है लेकीका को यह बात अच्छी नहीं लगी कि उसके सस्राल वालो वाले उसका लिखा नहीं पढ़ते परन्तु बाद में इसके लाब भी पता चले जो लेकीका के बहन ते उनकी जैसे बताया कि लेकीका की जो चार और बेहने थी मतलब वो उन मैंसे तीन बहने तो सबसे बड़ी जो बेहन थी उन्होंने शादी के बाद जैन धर्म अपना लिया और लेखिका ने जो दूसरे नम्भाई की थी वो स्वय कौन थी लेखिका थी यानि कि मदुला म्रदुला गर्ग अचा यह पांच आचा पांच पांच वहने के बाब जूद भी लोग इन पर अचंबित क्यों नहीं होते ति क्योंकि सबसे बड़ी चीजी ही क्योंकि मनत द्वारा मांगी गई थी किसी के गड़ में अगर दो या तीन लड़ी किया हो जा तो ही लोगों को बड़ी टेंशन हो अटीज से वही अब उनको खिला रहे हैं वही उनको पाल रहे हैं पर इनक्या ऐसा कुछ नहीं था क्योंकि यह मांगी गही थी इश्वार से प्रातना द्वाद की गई थी इनके लिए अब अपने किस्मी की रेडु लेखी का की दो बेहने जो लेखी का नहीं बनी अब यहाँ पर हम कर रहे हैं किसकी बात कर रहे हैं अपने किस्मी की रेडु बागी की बैने थी वो हिंदी में लिखती थी कुछ इंगलिश में लिखती थी यह अपने किस्म में थी लेकी आकी दो बैने जो लेकी का नहीं बने हो उनमें से अधिक स्वातना और दवंग थी वे अपने अनुसाय जीना चाहती थी गर्मियों में स्कूल से वापसी के समय उनके पिताओं ने लिवाने के लिए गारी बेज दिया करते थे अच्छला तो उसमें बैठ जाती थी किन तुरेडू पैदलाती थी वे कहती थी थोड़ा सा रास्ता गारी में बैठ का तै करना सामंत शाही का प्रतीक है इसी कारण बिये की परिच्छा देने के समय भी अर गई बोली परिच्छा देने का फायदा बताओ सभी ने अपनी अपनी तरह से समझाया पिता ने का इससे नौकरी कर सकोगी शादी कर पाओगी लोग इजजस से देखेंगे आदी आदी किन तु वे ना माने अंदे में पिता ने आदेश दिया कि मैं कह रहा हूँ करो तब उसने पिता की इच्छा पूरी करने के लिए जैसे तैसे बिये की परिच्छा की वे सच बोलने में मास से दो कदम आगे थी इसलिए उसका सच सुनकर लोग हस परते जब कोई भी उसे इतना बेड करता तो वे कहती नहीं चाहिए मैं तो नहाती हूँ मतलब इसमें जिस रेडू के बारे में बात की जा रही है यह थोड़ी अपने इच्छा अनुसा चलने वाले थी परिवार को देखे करते हैं पर यह क्या थी अपनी थोड़ी इच्छा अनुसा करना जैसा इनको करना चाहती थी यह उसी प्रकार से यह जीती थी हैं तो जैसे बोला गया कि बीए की परिक्षा के लिए इन्हों को सबने समझा है पर इनोंने नहीं कि जब रीजन बताएगा करने के तब भी यह तया नहीं उसके बाद जब इन्हें यह पूर रूप से पिता तब जाके इनोंने पिच्छा की इच्छा पूरी करने के लिए इनोंने बी एकी परिक्षा दी, तो यहां तो रेनु हो गई, अब जो दूसरी बहन थी वो थी चित्रा, चित्रा लेकी का कि तीसरे नम्मर की बेंट चित्रा भी दमंग थी यानि रेनू और चित्रा जो की लिखती नहीं थी वे मन में आई बात करके ही मानती थी कॉलिज में पढ़ते समय वे खुद पढ़ने से अधिक ध्यान औरों को पढ़ाने में लगाती थी इसके लिए अपने अंक अपने शागिर्दों से कम आते थी मदला वो खुद कम पढ़ती थी और दूसरों को ज़्यादा पढ़ाती थी हमेशा उसके कम मार्च आते थी और दूसरों के ज़्यादा आते थी शादी के वक्त उसने एक लड़के के बारे में एलान कर दिया कि वह शादी तो उसी से करेगी खुद लड़के को भी इस बात का पता नहीं था समय आने पर उसने लड़के को बता दिया और यह भी कह दिया कि वह सोच वह जो सोच लेती है उसे करके ही दम लेती है पहिणाम सहरूप लड़के ने हतियार डाल दिये शादी हो गई सबसे चोटी बेहन ने ठीक से पढ़ाई लिखाई की पिता की इच्छा नुसा शादी की वे लीक पर ही चलती प्रतीत होई पर उन्तों 30 वर्स की उम्र में उसने भी लीक से विद्रो किया और लेखी का बन गई तो यहां पर उनकी बेहनों के बारें बताएगा कि बेहने कैसे कैसे थी अगला पॉइंट हमारा द्रड़ संकल्प सबका स्वभाविक गुड़ सबी बेहनों में लीक से अटने का गुड़ है सबी बेहनों में लीक मतलब को पॉइंट से सभी बेहनों समय के शहाव से इनसान सोचकर तो बहुत कुछ चलता है पर क्या है समय और परिस्टेतिय हर इंसान को उसके रास्ते से बढ़गा देती है, समय के साब से लोग बदल भी राते हैं, रास्ते भी बदल लेते हैं, तो यहां पर भी इस कहानी में भी इस निवन में भी थोड़ी यही कंडिशन आई है, कि कुछ लोग तो चले ही नहीं शुरू से और जो चले, तो समय के साब से उने भी अपना रास्ता बदलना पड़ा तो यहां पर है सभी बेनों में लीक से एटने का गुण है परंतु गर्ग, रस्ती और विवा के परंपरागत तरीके को किसी नहीं नहीं चोड़ा उनका विश्वास था कि मर्द बदलने से कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं होता गर के बीतर रहकर भी अपनी मर्जी से जी लेना काफी है लेकिका शादी के बाद बियार के छोटे से कस्वे डालमिया नगर में पहुँची वहाँ नए नारी की प्रतक्ता इतनी हावी थी कि पिक्चर में भी नए नारी अलग बैठते थे इसी डालमिया नगर में लेकिका ने कोशिश करके कुछ शादी शुदा ओरतों को इस बात के लिए तयार किया कि वे पराय मर्दों के साथ मिलकर नार्टों में अभी नाय करें उन्होंने चार साल तक कई नार्टक किये और अकाल रात कोश के लिए दान एकत रिकिया जब वो अपने जीवन में एक बार बिहार गई होंगी लेखी का जब बिहार में जाके उन्होंने वहां का माहुल देखा कि वहां पर और ओरतों को लेकिए इतनी परदा प्रता थी कि पोटो भी अगर हजबन भाई पिस जाते तो पास तो होते थे उनके बीज में गैप होता साथ साथ नहीं बैठते थे तो यह देखकर अब उनकी मन में में आए तो यहां से यह चीज दूर करनी आ जब घर में ही महिलाओं को इतनी बंदिशय होती थी उनको दूर कहनी के लिए पहले उनके महिलाओं अभीना कहने के लिए पिरित किया और इन नाटकों के द्वारा उन्होंने कोच धन संचय भी किया रहात कोश के लिए अब करनाटक में विश्विद्याल है निर्वार अब यहां पर बिहार का होगे आप उनका है करनाटक में विश्विद्याल है लेकी का करनाटक में एक चोटे से कज़़े में बागल कोड में पहुची यात्रा तो वो करती रहती तो अब कहां गहीं करनाटक के बागल कोड में वहां कोई दंका विद्याल है नहीं था जहां वे अपने वहां जहां वे अपने दो बच्चों को पढ़ा सके उसने पास के कैतोलिक विशप से प्रातना की वहां सीमेंट कार खाने की मदद से एक प्राइमरी स्कूल खोल दे विशप ने कहा वहां क्रिश्चन जनसंग्या कम है लेखिका ने गये क्रिश्चन बच्चों की को भी शिच्चा योग्ये होने की दलील दी विशप ने कहा आप यकीन दिलाएं कि वह स्कूल अगले सौ वर्सों तक चलता रहेगा यह सुनकर लेखिका गुस्सा खा गई बिशप ने भी कहा इस्कूल खोलना आपकी समस्या है मेरी नहीं लेखिका ने संकल्प किया वे अंग्रेजी हिंदी कंणर तीन बहसा है सिखाने वाला स्कूल खोल कर रहेंगी और करनाटक सरकार से मानिता भी दिलाएंगी उसने कुछ शिर्फरे लोगों की सायता से यह काम शुरू किया उसके साथ अन्य सरकारी अफसरों के बच्चों बच्चे भी स्कूल में पड़े इस प्रिकार लेखिका ने अपनी जिद्ध को हर जगे पूरा किया और विशेश का लेखन के मंच पर तो जहां पर वो गई थ थी हमने बता करनाटर के तो आप पर क्या था एक भी अच्छे स्कूल नहीं थे सीमेंडर तो वहां जो कार खाना तो कार खाना से वो चाहती थी तो जैसे वो कुछ और लोगों के साही योग से एक नहाए विद्ध्याले का निर्मार करती हैं जिसमें तीन प्रिकार की बासा अवेर लास्ट हैडिंग हमारी रेणू की जिद का किस्सा लेकी का कि जिद रेणू की जिद के सामने कुछ नहीं है सन 1950 की बात है एक दिन दिल्ली में एक साथ नौ इंच बारिश हुई पूरा नगर पानी में लबा लब भर गया कोई वाहन वाहन ना निकला या था ठप प द्रrän वेर वैं किंतोए रेणू ने श्कुल जाने की जिद ठान ले उससे समझाय गया कि स्कुल बंध होगा पर अनुब है नहीं मानी है था रई Prague के पता कि स्कुल बंधों से तो श्कुल जाना है आखिर का रएराज वह बस्ता उठाकर स्कूल गई स्कूल स्कूल का चौकीदार उसे देखकर दंग रह गया गल आने पस अपने कार हमने पहले ही कहा था इस पर रेणु बोली स्कूल बंद था तो मैं वापस आ गई इसमें आपका कहना कहां से आ गया लेकिका को लगता है कि उस दिन रेणु के अकेले स्कूल जाने में कितना रोमांच होगा सचमस अकेले पन का मज़ा कुछ और ही है यानि जो उनकी बेहन थी यह बहुत ज्यादा जिद्धी थी चित्रा से भी ज्यादा जिद्धी थी तो यहां पर हमारा यह चैप्टर फिनिश होता है तो यह पॉइंस आप इनको देख लेंस पॉइंस के वेस पे आप यह प पिर मिलेंगे आपको फोके स्वेंस टेक केर